हेलो स्टूडेंट्स, <clears throat> आज फिर रोटेशनल मैकेनिक्स का प्रीवियस ईयर जेई का एक क्वेश्चन आपके सामने है। Year 1997, most difficult JEE advance JEE paper. उस टाइम पर जेई एडवांस और जेई मेंस नाम की चीज़ें नहीं थी, बट इसको थोड़ा सा डिफ़िकल्ट पेपर माना गया था ईयर 1997 का। और ये एक सब्जेक्टिव प्रॉब्लम है, again full of consent, full of concepts, multiple concepts are integrated in this question. So इस क्वेश्चन को एक्चुअल में वही सॉल्व कर सकता है जिसकी क्लैरिटी फिजिक्स के अबाउट <clears throat> हाईली बहुत ज़्यादा क्लियर जिसके कंसेप्ट्स होंगे, I mean वो कर पाएगा इसको। तो मैं इसको एक एक करके एक तरीके से एक पजल टाइप की चीज़ है, तो हम लोग धीरे धीरे इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तब तक आप इस क्वेश्चन को रीड करना चाहो तो एक बार रीड कर सकते हैं। टाइटल ऑफ द प्रॉब्लम अब मैं हाइड कर रहा हूँ, which is JEE 1997 rotational mechanics, उसको मैं हाइड कर देता हूँ बिकॉज ये क्वेश्चन ही ऑलमोस्ट पूरा एक पेज कवर करता है। So this is a full page landscape view, जहाँ पर आप देख सकते हो कि जो क्वेश्चन है उसको लिखने में ही मुझे एक पेज लग गया पूरे। सो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, जिस तरह के डायग्राम आपको दिख रहा है उसके हिसाब से मैं यहाँ पर एक्सप्लेन कर दूँ। ये दो ऑब्जेक्ट्स हमारे सर्कुलर डिस्क हैं, ये दो सर्कुलर डिस्क हैं हमारे पास, connected by a massless rod है। ये एक डिस्क है और ये डिस्क है, दोनों डिस्क आइडेंटिकल मास के हैं। वो मास यहाँ पर 2 किलोग्राम दे रखा है, इनका रेडियस आइडेंटिकल है, वो गिवन है यहाँ पर 10 सेंटीमीटर, और इनको ज्वाइन किया गया है एक मासलेस रॉड से। And length of this rod 20 centimetre है, वो भी इस क्वेश्चन के अंदर प्रोवाइडेड है। बाकी डिटेल्स क्वेश्चन में कुछ इस तरीके से हैं कि ये जो डिस्क और ये जो डिस्क है और ये जो रॉड है, सो मैं इस डायग्राम के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि जो रॉड है अगर आप इसको वर्चुअली एक्सटेंशन पे लेके जाओ, अगर आप रॉड का वर्चुअल एक्सटेंशन दो, वर्चुअल एक्सटेंशन, तो ये जो रॉड है वो ये उन दोनों डिस्क की प्लेन के परपेंडिकुलर है। सो इट्स जस्ट लाइक जो हमारे कार वगैरह में ना फोर व्हीलर्स की जो एक्सल्स होती हैं, तो ऐसे आप देखोगे तो दो व्हील्स के बीच में एक रॉड टाइप की चीज़ कनेक्टेड होती है। सो अगर आप रॉड को वर्चुअली एक्सटेंड करते हो ऐसे इधर, एंड उसको अगर मैं वर्चुअली इधर एक्सटेंड करूँ तो ये कुछ इस टाइप का फिगर है। और और इस सिस्टम को एक ट्रक के ऊपर रखा गया है, और वो भी ट्रक ऐसा जो ट्रक जो कि मूविंग कंडीशंस में है, I mean stationery truck नहीं है, वो ट्रक मूव कर रहा है। और इस क्वेश्चन में ये बता रखा गया है कि जो ट्रक है वो मूव कर रहा है, और ट्रक के मूव करने की जो डायरेक्शन है वो इस रॉड के परपेंडिकुलर है। सो मैं ग्रेजुअली इस क्वेश्चन को इस डायग्राम में ऐड करने जा रहा हूँ। सो हम एक काम करें, सेंटर पॉइंट ओ से हमने एक डायरेक्शन इधर दिखाई है ये, नोटिस करिएगा ये एंगल 90 डिग्री है यहाँ पर, ये एंगल 90 डिग्री बनेगा और ये डायरेक्शन है जहाँ पर वो ट्रक मूव कर रहा है, मतलब ये पूरा फिगर जो है वो किसी ट्रक के ऊपर है। यानी आप ये कह सकते हो कि जो ये फ्लोर आप देख रहे हो, ये फ्लोर, ये फ्लोर, ये फ्लोर किसी ट्रक का फ्लोर है, I mean truck की फ्लोर है ये फ्लोर। तो ये जो ट्रक है उसकी मोशन इस तरफ है, डायरेक्शन इस तरफ है, ट्रक के मूव करने का डायरेक्शन इस तरफ है और उसमें आपको ट्रक का एक्सेलरेशन भी दे रखा है, ए भी दे रखा है that truck is moving with 9 metre per second square. ठीक है जी, डायरेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन दे रखा है आपको, सॉरी यहाँ पर ये देखो, if the truck has an acceleration of 9 metre per second square, ये गिवन है यहाँ पर। यानी कि जो ट्रक की एक्सेलरेशन है और ये जो रॉड है ये दोनों 90 डिग्री के एंगल पर है। तो ये जो अभी मैंने ड्रॉ किया था इसको आप कह सकते हो कि ये लाइन जो है वो ट्रक के एक्सेलरेट करने की लाइन है ए। और इस क्वेश्चन में आगे बोला गया है कि आपको इस डायरेक्शन को, जो ये डायरेक्शन है जिसमें ट्रक मूव कर रही है, यहाँ पर बोला गया है direction of motion of truck जो है उसको आप एक्स एक्सिस मानोगे। So it is our positive X axis, यहाँ तक आ गया। सो, दो चीज़ें इसमें फाइंड करने को दी गई हैं। दो चीज़ें क्या क्या निकालनी है, उसमें से ये निकालना है कि यहाँ पर और यहाँ पर, क्योंकि ये दोनों ट्रक के ट्रक के सरफेस के कांटेक्ट में हैं, तो ट्रक का सरफेस इन दो डिस्क के ऊपर फ्रिक्शनल फोर्स एग्जर्ट कर रहा होगा, जिसका हमें मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करना है। हमारे क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है what is the force of friction on each disc, and question का सेकंड पार्ट, जो फ्रिक्शन फोर्स हम यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे उसका इस पॉइंट ओ के अबाउट, पॉइंट ओ इस पूरे सिस्टम का सेंटर ऑफ मास भी होगा, because जब दोनों डिस्क आइडेंटिकल मास के होंगे एंड ये रॉड मासलेस है, तो point O which is the mid point is also centre of mass. In the second part we have to find torque by this frictional force relative to this point O. ठीक है, सो ये क्वेश्चन है। मीनवाइल आपने क्वेश्चन रीड भी किया होगा, आपके स्क्रीन पर है ये पूरा क्वेश्चन। सो आप अगर रीड कर पाए हो then मैं इसका सोल्यूशन अब स्टार्ट करता हूँ। ग्रेजुअली स्टार्ट करेंगे। देखो इसमें कितने कंसेप्ट हैं, आप ध्यान से सुनिएगा, इस वीडियो को ध्यान से सुनना पड़ेगा आपको, और ध्यान से सुनने के बाद आपके बहुत सारे कंसेप्ट्स क्लियर होंगे, प्लस क्वेश्चन का सोल्यूशन तो सामने आएगा ही आएगा। पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस क्वेश्चन में कंसेप्ट्स कौन-कौन से हैं। तो फर्स्ट कंसेप्ट है non inertial frame and the pseudo force, concept number 1। अगर मैं कंसेप्ट्स की ही बात करूं तो इसमें कौन-कौन से कंसेप्ट्स इस क्वेश्चन के अंदर टेस्ट किए जा रहे हैं, मतलब जेई का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस क्यों इंपॉर्टेंट कहे जाते हैं। तो मैं यहाँ पर फिलहाल तो ये लिखता हूँ कि आपको कौन-कौन से कंसेप्ट्स पहले से क्लियर होने चाहिए। तो फर्स्ट कंसेप्ट जो आपको क्लियर होना चाहिए that is non inertial frame and pseudo force. मैं ये इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर हमारा ये कंसेप्ट वीक है तो पहले मुझे ये सारे कंसेप्ट पढ़ने होंगे, फिर उसके बाद इस वीडियो का, इस, इस क्वेश्चन का सोल्यूशन आप देखोगे। Concept two which is required in this question is how we define the torque, definition of torque, this definition of torque, and that is definition of torque about point and definition of torque about some axis. दो ये चीज़ें हो जाएंगी, इनकी डेफिनेशन चाहिए, मतलब ये हमें थ्योरी, थ्योरी पढ़नी पड़ेगी पहले इनकी। तीसरी चीज़ ऑब्वियसली जो moment of inertia, because rotational mechanics का चैप्टर अगर आप कर रहे हो तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया के नॉलेज के बगैर पॉसिबल नहीं है कि हम कुछ भी कर पाएँ। तो ऑब्वियस है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपको पता होना चाहिए, वो चीज़ पता होनी चाहिए कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे देखा जाता है। That is the third concept required in this question. And the fourth concept which is very very useful, very very useful is choice of coordinate system. कि आप कोऑर्डिनेट सिस्टम में एक्सेस किस तरीके से चूज़ करते हो, मतलब कौन सा एक्स एक्सेस है, कौन सा वाई एक्सेस है और कौन सा जेड एक्सेस है, ये है। तो ये चार तो मेजर कंसेप्ट हैं जिस क्वेश्चन में यूज़ किए गए हैं, और मीन वाइल एक दो और कंसेप्ट्स आएंगे जो हम सोल्यूशन के साथ आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो वन बाय वन इन कंसेप्ट्स को अगर मैं देखूं वन बाय वन, तो सबसे पहले अगर आप नोटिस करोगे इस क्वेश्चन के लैंग्वेज को पढ़ते हुए, तो इन्होंने आपको दो कोऑर्डिनेट एक्सेस को बताया है। <clears throat> इन्होंने ये कह रखा है कि जिस तरफ ट्रक जा रहा है वो एक्स एक्सिस है और वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन, जो मैं यहाँ पर डायग्राम में आपके सामने दिखाने जा रहा हूँ, vertically upward direction, this direction which is vertically upward, ये क्वेश्चन कहता है कि ये हमारे लिए जेड एक्सिस है, बट इन्होंने ये नहीं बताया है कि वाई एक्सिस किधर है। और यही मेरा कंसेप्ट है कि आपको कोऑर्डिनेट सिस्टम का आइडिया होना चाहिए कि अगर आपको दो एक्सिस दिखी, दो एक्सिस का डायरेक्शन दिखाया गया है एक्स और जेड, तो राइट हैंड सिस्टम होता है एक हमारा राइट हैंडेड कोऑर्डिनेट सिस्टम, जिससे आप ये पता लगाते हो कि हमारा थर्ड एक्सिस जो होगा उसकी पॉजिटिव साइड कौन सी होगी। ये हमारा पॉजिटिव एक्स है, ये पॉजिटिव जेड है। ऑब्वियसली मुझे ये पता है कि जो एक्स वाई जेड एक्सिस होते हैं वो एक ऑर्थोगोनल सिस्टम बनाते हैं, तो तीसरा एक्सिस जो होगा, थर्ड एक्सिस जिसको हम वाई एक्सिस कहेंगे, वो ये ऑब्वियस है कि इन दोनों लाइंस के परपेंडिकुलर होगा। यानी ये भी क्लियर हो गया कि वाई एक्सिस इस रॉड के अलोंग है, बट सिर्फ आप ये डिसाइड करो कि उसका पॉजिटिव साइड राइट साइड पर है या फिर उस वाई एक्सिस का पॉजिटिव साइड लेफ्ट साइड है। और ये concept right handed coordinate system की थ्योरी में मिलेगा आपको। यहाँ पर मैं सिर्फ आपको सिर्फ ये बताऊंगा कि अगर हम राइट हैंडेड कोऑर्डिनेट सिस्टम की थ्योरी को अप्लाई करेंगे तो this is our direction of positive Y axis.
तो ये एक कंसेप्ट है, मतलब जेई के प्रीवियस क्वेश्चंस की इंपॉर्टेंस इसीलिए मानी जाती है because multiple concepts involve किए जाते हैं। सो अगर इनको आप अपने जेई एडवांस एग्जाम से जस्ट पहले लगाते हो तो एज अ रिवीजन काफ़ी बेनिफिट होगा और कई सारे कंसेप्ट्स आप लर्न कर सकते हो इसके अंदर। कोऑर्डिनेट सिस्टम के बाद जो नेक्स्ट नंबर है वो है नॉन इनर्शियल फ्रेम का और, और जो कंसेप्ट्स हैं। नाउ इस क्वेश्चन में ये कहा गया है कि जो ट्रक है वो फॉरवर्ड मूव कर रहा है, और अगर हम ये इमेजिन करें, अगर हम ये इमेजिन करें that someone is standing on this truck, that means the truck is our frame of reference. Let's say the observer is on the truck, and when the observer is on the truck, it is a non-inertial frame of reference. Now we have to apply, now we have to apply a pseudo force. Now we have to apply a pseudo force. अब क्वेश्चन ये है, स्यूडो फोर्स एक रिजिड बॉडी सिस्टम के अंदर आप कहाँ पे लगाओगे, कौन से पॉइंट पर रिजिड बॉडी सिस्टम के अंदर हम स्यूडो फोर्स लगाएँगे? तो उसका आंसर है at the centre of mass of the rigid system, and centre of mass of this entire system is point number O. Now notice and be careful, pseudo force की थ्योरी में जाएँगे तो आपको ये बताया जाता है कि जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस है उसका एक्सेलरेशन जिस भी डायरेक्शन में हो रहा होता है हम स्यूडो फोर्स उसके अगेंस्ट दिखाते हैं। सो ये एक्सेलरेशन हमारा पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन के अलोंग है, तो pseudo force present at the centre of mass should be along negative x direction. So ये हमारा स्यूडो फोर्स है, F pseudo, P for pseudo force, F pseudo. And pseudo force की जो वैल्यू होती है, अगर हम रिकॉल करें कि what is the value of the pseudo force, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ स्यूडो फोर्स की वैल्यू होती है total mass of our system, total mass of the system under consideration. So ये दो मासेस हैं, एम यहाँ पर है और एम यहाँ पर है। So total mass under consideration is two M and acceleration of this frame of reference which is a. So that is our pseudo force value. Notice करिएगा कि स्यूडो फोर्स का जो लोकेशन होगा वो इस सिस्टम का सेंटर ऑफ मास होगा और स्यूडो फोर्स की डायरेक्शन फ्रेम ऑफ रेफरेंस के एक्सेलरेशन के एग्जैक्टली अपोजिट होगी। <clears throat> Now pseudo force के बाद फ्रिक्शनल फोर्सेस काम करेंगे इस ऑब्जेक्ट के ऊपर, दोनों डिस्क पर फ्रिक्शनल फोर्सेस काम करेंगी। तो हम ये एज्यूम कर रहे हैं, let assume that frictional force, फिर से सुनना पड़ेगा आपको, frictional force at this bottom most point, because यही मेरा पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है, और अगर ये पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है तो let say that frictional force is towards positive x direction. ये थ्री डायमेंशनल फिगर है, be careful, frictional force is towards positive x direction.
And because of symmetry, let's say that frictional force on the other disc is also equal to F in the positive x direction. So this F is the frictional force, right? Frictional forces are along the positive x direction, pseudo force is along negative x direction. And मैं श्योर नहीं हूँ कि frictional force positive x direction में ही जाएगा, बट या तो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में जाएगा या फिर नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में जाएगा। तो हमने ये एज्यूम किया है कि frictional force positive x direction में है। कैलकुलेशन में अगर ये पॉजिटिव आएगा तो मेरा एजम्पशन सही होगा, और अगर फ्रिक्शनल फोर्स कैलकुलेशन के बाद नेगेटिव आ जाता है तो हम ये मान लेते हैं कि मेरा एजम्पशन जो था वो एक गलत एजम्पशन था। स्यूडो फोर्स लगाया गया, फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा, उसके अलावा यहाँ पर ग्रेविटी की फोर्स आएगी, पूरे सिस्टम का वेट एम जी लग रहा होगा। एंड जो डायरेक्शन ऑफ एम जी है वो आप सेंटर ऑफ मास पर दिखाओगे, direction of M G at the centre of mass which is point O, and then centre of mass पर force M G will be downward direction. मैं आपको एक रिकमेंडेशन करूंगा कि आप वीडियो देखने के साथ साथ पेन पेपर ले करके डायग्राम को खुद से ड्रॉ करने की कोशिश करिए, because एक लिमिटेड स्पेस में मुझे डायग्राम बनाना पड़ रहा है, तो हो सकता है कि आपकी क्लैरिटी उतनी अच्छी ना बने। तो इसके लिए अगर आप अपने आप डायग्राम बनाओगे तो बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी। <clears throat> नाउ मैंने सारे फोर्सेस ड्रॉ कर दिए, यहाँ पर सारी फोर्सेस ड्रॉ कर दी, स्यूडो फोर्स कंसिडर कर लिया, कोऑर्डिनेट सिस्टम डिफाइन कर लिया है। अब मेरा अजम्पशन ये है, because ये सिस्टम रोल भी करेगा, क्वेश्चन के हिसाब से ये सिस्टम रोल कर रहा है, तो हम ये मानते हैं कि जब ये रोल करेगा तो ये पूरा सिस्टम, मैं आपके सामने एक रोलिंग ऑब्जेक्ट ला रहा हूँ, ये सिस्टम है, तो ये कुछ ऐसा ही है। आप इस फिगर को ऐसा मान सकते हो कि इधर एक डिस्क लगा रखी है और इधर एक डिस्क लगा रखी है, ये दो डिस्क हैं। तो अगर ये दोनों डिस्क फॉरवर्ड जाएंगी तो रोलिंग में, रोलिंग के लिए अगर ये फॉरवर्ड जाएंगे ऐसे, सपोज that, तो ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन कैरी करेंगे, because अगर कोई भी चीज़ रोल करेगी, मान लो अगर हम इसको रोल कराते हैं तो रोल करने के बाद ये चीज़ फॉरवर्ड मूव करेगी विद सम एक्सेलरेशन, प्लस साथ में स्पिन भी करेगा। तो हम ये मान के चल रहे हैं, आप देखो इसको ना ध्यान से देखिएगा चीज़ को बहुत ध्यान से। हम ये मान के चल रहे हैं कि ये पूरा सिस्टम एक्स एक्सिस के पैरेलली रोल करेगा with acceleration A C, C for the A O, O for the point O. ये जिसका पॉइंट ओ है, this point O which is the centre of mass, ये उसकी एक्सेलरेशन है फॉरवर्ड। और बहुत ध्यान से आपको एक चीज़ नोटिस करनी पड़ेगी कि जब ये सिस्टम फॉरवर्ड रोल करेगा तो इसके स्पिन करने का जो डायरेक्शन होगा, अगर ये चीज़ ऐसे रोल करेगी तो अगर आप नोटिस करोगे, अगर ये चीज़ फॉरवर्ड जा रही है तो ये ऐसे स्पिन कर रही है, और अगर ये चीज़ ऐसे स्पिन कर रही है तो एक्सिस ऑफ स्पिन ये वाला होगा जो इसके परपेंडिकुलर है। यानी इस फिगर में ये रॉड एक्सिस होगी जिसके अबाउट ये स्पिन कर रहा होगा। और अगर ये फॉरवर्ड मोशन कर रहा है ना, तो सेम चीज़ कि अगर ये फॉरवर्ड मोशन करेगा तो ये लाइन एक्सिस होगी जिसके अबाउट सिस्टम स्पिन कर रहा होगा। एज्यूम करते हैं कि ये सिस्टम जो है वो अपनी रॉड वाली एक्सिस के अबाउट यानी कि वाई एक्सिस के अबाउट कुछ इस तरीके से अल्फा एंगुलर एक्सेलरेशन के साथ स्पिन कर रहा है। एंड that means कि अगर जो पर्सन है वो इस डिस्क के राइट साइड पे खड़ा है, suppose this person is on the right side of the disc, तो यहाँ से देखने पर जो स्पिन है वो एंटी क्लॉकवाइज दिखेगा। ठीक है, सो ये हो गया मेरा डिस्कशन पोर्शन। अब हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे, because ये पूरा रीजनिंग एनालिसिस पार्ट था। हम में से कई सारे स्टूडेंट्स क्या होते हैं कि रीजनिंग एनालिसिस पार्ट्स पर टाइम डिवोट नहीं करते हैं और वो सोचते हैं कि जल्दी से ये इक्वेशन लिखो आप और सोल्यूशन आ जाए, तो वो पॉसिबल नहीं है जेईई के एग्जाम्स में। एंड स्पेशली जो चैप्टर आपके सामने है rotational mechanics, most difficult chapter बोला गया इसको। तो चलिए अब हम इक्वेशंस बनाना स्टार्ट करते हैं फटाफट। इस क्वेश्चन की इक्वेशंस कैसे बनेंगी मुझे <clears throat> सो इस क्वेश्चन में because ये पूरा पेज मेरा कंप्लीट हो चुका है तो मैं अब आपके सामने एक सेकंड पेज ओपन कर रहा हूँ, बट ये डायग्राम आपके सामने रहेगा। ठीक है, ये डायग्राम आपके सामने है। तो अब आप देखो, अब मैं डायग्राम को रीड्रॉ तो नहीं करूँगा because time लगता है उसको रीड्रॉ करने में। एंड अगर मैं इस क्वेश्चन को देखूँ तो मेरे पास जो टॉर्क है, टॉर्क इस पॉइंट ओ से पास होने वाली एक्सिस के अबाउट, ये हमारी एक्सिस है। बी केयरफुल नाउ, हम सबको ये पता है कि एक एक्सिस के अबाउट है ना, वह मैं क्वेश्चन कंसेप्ट लिख रहा हूँ, मैंने कहा ना टॉर्क का भी कंसेप्ट चाहिए। Torque about axis, remember it is zero if force, जो लाइन है फोर्स की, जो फोर्स की लाइन है वो कट कर जाए यानी इंटरसेक्ट कर जाए एक्सिस को। तो यहाँ पर दो फोर्सेस हैं जो इस हमारी एक्सिस को कट कर रही हैं, एम जी वाला फोर्स राइट और ये स्यूडो फोर्स। स्यूडो फोर्स और एम जी, ये दो फोर्स ऐसे हैं जो पॉइंट ओ पर प्रेजेंट हैं, और ये जो लाइन है वो हमारे लिए एक्सिस है जिसके अबाउट स्पिन हो रहा है। तो क्योंकि ये दोनों फोर्सेस की लाइन, इन दोनों फोर्सेस का वेक्टर एक्सिस ऑफ स्पिन को टच कर रहे हैं, तो इन दो का टॉर्क अबाउट द एक्सिस तो आएगा नहीं। और जब हम torque equals to I alpha की बात कर रहे होते हैं तो इसके अंदर हमें इंटरेस्ट होता है torque about the axis of spin. जिस एक्सिस पर बॉडी स्पिन कर रही है उस एक्सिस के अबाउट कितना टॉर्क है, हमारा सारा कंसर्न इसके ऊपर होता है। यहाँ पर एक्सिस ऑफ स्पिन वाई है, तो वाई एक्सिस के अबाउट ये दो फोर्सेस टॉर्क नहीं दे सकते क्योंकि इन दोनों का इंटरसेक्शन है वाई एक्सिस के साथ। Only force which can give the torque about Y axis is the friction which is at the bottom most point.
एंड अगर आप उसकी टॉर्क निकालोगे तो आगे आप टॉर्क की फंडामेंटल थ्योरी लगाओगे that line of friction force जो ये है, उस लाइन ऑफ फ्रिक्शन फोर्स का इस एक्सिस के साथ जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो है रेडियस इस डिस्क की आर, एंड देयरफॉर जो टॉर्क बनेगी, अगर हम यहाँ पर टॉर्क कैलकुलेट करेंगे तो वो F into R from this friction force and similarly two F R कर देंगे अगर हम दूसरे वाली साइड से फ्रिक्शन फोर्स को काउंट करेंगे। And now it should be moment of inertia into alpha. Moment of inertia भी हम वाई एक्सिस के अबाउट लेंगे। नोटिस करें ये जो एक्सिस है ये वाई है और यहाँ पर भी जो एक्सिस है वो वाई है। तो आप वाई एक्सिस के अबाउट जब मोमेंट ऑफ इनर्शिया लोगे, यानी कि इस वाली एक्सिस के अबाउट, तो ये भी हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया चैप्टर में जा करके समझ सकते हैं कि अबाउट this axis एक डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है M R square by two, और यहाँ पर दो आइडेंटिकल डिस्क हैं, सो इंटू टू, ये हो गया moment of inertia about the disc and multiplied by the alpha value, our equation number one. अगली इक्वेशन जो हम लगाएंगे वो है न्यूटन सेकेंड लॉ वाली equation, which is the force equals to M A, है ना। तो वो इक्वेशन जब आप लगाओगे, मैं इसको साइड में बनाता हूँ, second equation which says that sum of all forces, sum of all external forces on a system is always mass of the system and the acceleration of center of mass of that system. That is Newton law for system of objects, system of particles, sorry, rigid bodies के केसेस में। Now, <clears throat> which point is the center of mass? Answer, this point O. What is the direction of its acceleration? So we have assumed that the point O is moving in forward direction. That means, and what is the mass of system? M of this disc and M of this disc. So total mass of the system is 2m. Acceleration of center of mass is actually the acceleration of that point O, which is in the forward side, positive x direction में. And क्योंकि ये वाला चीज़ आपका positive x direction में है, this A is along the positive x direction, remember. तो you need the forces which are along x axis. Y axis और z axis से हमको कोई मतलब नहीं होगा, क्योंकि हमारा जो लीनियर एक्सेलरेशन है वो x axis पर है, तो हमें x direction की फोर्सेस चाहिए। इस डिस्क पर टोटल तीन फोर्स हैं, pseudo force negative x direction में, M G negative Z direction में, दो ये force, and friction positive x direction में। सो हमें एक्स एक्सिस में इंटरेस्ट है, तो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में हमारा फ्रिक्शन है F, in fact two F, क्योंकि दोनों डिस्क पर फ्रिक्शन है, और उसके अपोजिट साइड पर हमारा स्यूडो फोर्स है F P, that is pseudo force. Now this is our second equation. And notice that this friction force, जो स्यूडो फोर्स आपने लिखा है उसको भी मैं साइड में लिख दूं। ये दो इक्वेशंस के अलावा जो स्यूडो फोर्स है, that is total mass of system two M and the acceleration of that truck which is given as nine metre per second square, third equation.
And now इन सब के बाद रोलिंग कंस्ट्रेंट। रोलिंग कंस्ट्रेंट कहता है, rolling constraint, what is the criteria for rolling without slipping, what is the criteria. अच्छा, एक और चीज़ मैं यहाँ पर आपको मेंशन करना चाहूँगा कि क्योंकि आपने स्यूडो फोर्स काउंट कर लिया है तो मैं ये बहुत क्लियर कर दूँ, और फ्रेम ऑफ रेफरेंस मेरा ट्रक है, so this A naught is acceleration relative to truck. मैंने इसीलिए कहा कि जब तक आपको स्यूडो फोर्सेस के कंसेप्ट क्लियर नहीं होंगे इस क्वेश्चन में थोड़ी दिक्कत आ सकती है कि अगर आप फ्री बॉडी डायग्राम किसी नॉन इनर्शियल फ्रेम से ड्रॉ कर रहे हो तो उस फ्री बॉडी डायग्राम के बेसिस पर जब आप एक्सेलरेशन सॉल्व करोगे तो वो हमेशा उसी फ्रेम के रिलेटिव आएगा जिस फ्रेम के रिस्पेक्ट में आपने स्यूडो फोर्स कंसिडर किया हुआ है। हम लोगों ने फ्रेम ऑफ रेफरेंस ट्रक को माना हुआ है तो ट्रक के फ्रेम में ही हमारी एक्सेलरेशन ए नॉट आएगी, यानी ग्राउंड फ्रेम से एक्सेलरेशन की वैल्यू कुछ डिफरेंट होगी ए नॉट से। तो अब हम क्राइटेरिया ऑफ प्योर रोलिंग निकालने जा रहे हैं कि अगर ऑब्जेक्ट प्योर रोलिंग कंडीशन में है, if the object is in the state of pure rolling then its linear acceleration a naught should be r times alpha. Now this is our fourth equation. But यहाँ पर एक प्रॉब्लम है आपका, देखो, और मैंने जानबूझ करके A naught equals to R alpha लिखा है क्योंकि हम में से कई सारे स्टूडेंट्स बिना एनालिसिस के इसको फॉलो करते हैं, तो मैं इसको इतना एक बार आपके सामने ला रहा हूँ। Actually this is not A naught equals to R alpha. What is the criteria of pure rolling? That if you analyze, if you observe the object on the surface, from the surface, जिस सरफेस पे वो रोल कर रहा है अगर आप उसी सरफेस पे खड़े हो जाओ और तब आप इसको एनालाइज करो और तब आपको अगर ऐसा लगे कि इसकी जो लीनियर एक्सेलर लीनियर स्पीड है वो v है और इसकी एंगुलर स्पीड ओमेगा है, बट ये v relative to surface है, एक्चुअल नहीं है, तो आप कहते हो कि v equals to R omega and that's right, कोई गलती नहीं है इसमें, v equals to R omega, well perfect है। बट अगर आप सिचुएशन को ऐसे लो, कुछ इस तरीके का है, पर्सन यहाँ पर स्टैंडिंग है, इसकी लीनियर स्पीड v इस तरफ है, लेकिन स्पिन करने का सेंस अपोजिट है, it is like this. तो जब आप ये वाला केस करते हो तो आप कहते हो कि v equals to R omega है। ऑब्वियसली जब ओमेगा का सेंस अपोजिट कर दिया जाएगा तो फिर criteria for rolling without slipping, that is pure rolling, should be written as v minus r omega, v equals to minus r omega. And why?
उसका रीजन। नाउ अगर आप बॉटम मोस्ट पॉइंट पर कंसिडर करो तो बॉटम मोस्ट पॉइंट के पास एक linear speed v forward direction में इस मो-, इस बॉडी के ट्रांसलेट करने की वजह से और स्पिन करने की वजह से, क्योंकि बॉडी का स्पिन इस तरीके से हो रहा है, तो अगर आप ऐसे स्पिन करोगे, इस तरीके से स्पिन करोगे, राइट, तो आपके पास नोटिस कर सकते हो। देखो मैं आपको दिखाता हूँ मैंने क्या किया है, जो इसका ब्रांड है जहाँ पर ये लिखा हुआ है अलग, या फिर मैं इसको लाऊँ, अभी आप देख सकते हो कि ये जो फेविस्टिक लिखा हुआ है मैं इसको डाउनवर्ड कर देता हूँ, ये छोटा वाला, और अगर आप इसको एंटी क्लॉकवाइज स्पिन करोगे तो आपको साफ दिखेगा कि ये चीज़ फॉरवर्ड आ रही है, मतलब ये नीचे से फॉरवर्ड होकर के ऊपर आएगी। एंड that means कि इसकी स्पिन करने की वजह से यहाँ पर जो वेलोसिटी जनरेट होगी वो भी हमारी सेम डायरेक्शन में जा रही है, वो वेलोसिटी भी सेम डायरेक्शन में जा रही है। अब इस पॉइंट के पास टोटल स्पीड हो जाएगी, इस पॉइंट के पास टोटल वेलोसिटी लिखी जाएगी v plus R omega, but that v plus R omega should be zero, because यही हम रोलिंग विदाउट स्लाइडिंग कंडीशन बोलते हैं कि ये पॉइंट सरफेस के रिलेटिवली जीरो वेलोसिटी पर आना चाहिए, और इस वजह से हम लिखेंगे v equals to minus R omega. और हमारे इस एग्जाम्पल में यही केस हुआ है। नोटिस करिए, स्पिन करने का जो सेंस अल्फा है, बहुत ध्यान से देखिएगा, अल्फा, इस अल्फा के स्पिन करने की वजह से यहाँ पर आपको फॉरवर्ड वेलोसिटी मिलेगी, इस बॉटम पॉइंट पर वेलोसिटी पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में मिलेगी, और ये सिस्टम लीनियर मोशन भी फॉरवर्ड डायरेक्शन में ही कर रहा है, यानी यहाँ पर A naught equals to R alpha कहेंगे तो ये थोड़ा सा गलत कंसेप्ट माना जाएगा, because ये लैक ऑफ फोकस है, लैक ऑफ कंसेप्ट मान सकते हो कि कंसेप्ट क्लियर नहीं था अगर, तो आइडियली होना ये चाहिए कि this A naught should be minus times of R alpha. So ये अब आपकी चार इक्वेशंस हैं, राइट, इन चार इक्वेशंस को आप सॉल्व करेंगे। सो मैं कैलकुलेशन पार्ट में नहीं जाने वाला, मैं सीधे इसके आंसर पे आ रहा हूँ कि जब सब कुछ हम सॉल्व कर लेंगे यहाँ से, तो मेरे पास फ्रिक्शन फोर्स की जो वैल्यू आ रही है वो सिक्स न्यूटन आ रही है, वो भी पॉजिटिव में आ रही है। आप चेक कर लीजिएगा कैलकुलेट करके। फ्रिक्शन कैलकुलेट करने के बाद जब सिक्स न्यूटन पॉजिटिव में आएगा तो इसका मतलब मेरा एजम्पशन सही था, मेरी इंट्यूशन सही थी that friction force forward side पे लग रहा होगा। सो ये मेरा पहला क्वेश्चन था। और अगर आप इसको वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहते हो तो it is six newton into I cap as a vector. Sorry, screen नहीं दिख रहा है इस समय। सेकेंड पार्ट था विच इज द टॉर्क। इस फ्रिक्शन फोर्स का टॉर्क पॉइंट ओ के रिलेटिव क्या होगा। Now this is torque about point. दो तरीके के कंसेप्ट्स हैं, torque about axis and the torque about point. Question का बी पार्ट जिस कंसेप्ट को टेस्ट कर रहा है that is torque about point. So torque of any force about a point is given as cross product of R and F. That is the definition of torque. This is, this is how we define torque about point. And this R, this R is the position vector of position vector of that force F relative to the point O. So if we are calculating torque about some point A, then the position is also relative to the point A. और अब यहाँ पर अगर इस डायग्राम पर वापस आएँ, ठीक है, थोड़ा सा डिस्टर्बेंस होगा बट आप देखो इस डायग्राम पे अगर आप वापस आओ, क्वेश्चन में मुझे टॉर्क निकालना है पॉइंट ओ के about. So torque about O, किसका टॉर्क निकालना है? By friction. तो दो चीज़ें आपके माइंड में होनी चाहिए, आप टॉर्क किसका निकाल रहे हो, कौन सी फोर्स का निकाल रहे हो और किसके अबाउट निकाल रहे हो। और सपोज ये मैं लेफ्ट डिस्क पे हूँ, अभी अभी मैं लेफ्ट वाले डिस्क की बात करूँगा, राइट डिस्क पे बाद में निकाल लेंगे। तो जब आप लेफ्ट डिस्क पर फोकस करोगे तो पोजीशन वेक्टर की वैल्यू नोटिस करिएगा, पॉइंट ओ हमारा यहाँ पर है और फ्रिक्शन लग रहा है इसके बॉटम मोस्ट पॉइंट पर, तो इस पॉइंट की लोकेशन यानी इसकी पोजीशन ओ पॉइंट के रिलेटिव निकालने के लिए ध्यान से, ध्यान से मैं इसका थोड़ा सा अलग से कर दे रहा हूँ, ठीक है ना। देखो यहाँ पर कर देता हूँ, मेरा पॉइंट ओ यहाँ कहीं पर है, ये उससे इतना distance which is half length of the rod, half length of rod, that is point one metre. आप इधर आ रहे हो which is negative x direction, ठीक है, एंड then यहाँ पर आने के बाद रेडियस के बराबर आपको नीचे जाना है। सो now आप आर डिस्टेंस नीचे आ रहे हो और आर रेडियस भी पॉइंट वन है, सो पॉइंट वन मीटर नीचे भी आना है, this is minus k cap direction, negative z direction है ये। सो ये एक तरीके से हमारा लेफ्ट डिस्क के फ्रिक्शनल फोर्स के लिए जब बात की जाएगी तो लेफ्ट डिस्क के फ्रिक्शनल फोर्स के लिए ये पोजीशन वेक्टर लिखा जाएगा, because friction यहाँ पर है, ये वो पॉइंट था जहाँ पर फ्रिक्शन फोर्स लग रहा था। तो जो आर वेक्टर है उसको अगर आप इन दो का कॉम्बिनेशन लिखते हो तो लिखा जाएगा minus zero point one i cap and minus zero point one j cap, this is vector R cross this force vector. अब फोर्स हमारा फ्रिक्शन था एंड फ्रिक्शन मैग्नीट्यूड में सिक्स न्यूटन ऊपर निकाल चुके हैं, तो ये सिक्स न्यूटन का फोर्स आई कैप डायरेक्शन में है, तो it is six i cap. And now इसको आप सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर भी आ जाएगा। और अब मैं torque on the right disc आपके ऊपर छोड़ता हूँ, torque on the right disc, but वो सिर्फ जल्दी से अगर मैं बताऊँ कि जो राइट पे डिस्क है हमारी, राइट वाली डिस्क, उसके लिए जब हम टॉर्क निकालेंगे <clears throat> torque, तो उसके लिए यहाँ पर क्या चेंज आएगा वो मैं लिख दे रहा हूँ। यहाँ पर plus zero point one I cap, sorry एक मिस्टेक हुआ यहाँ पर, my mistake. ये जो डायरेक्शन थी, एक मिस्टेक हुई है मुझसे, ये एक्स एक्सिस नहीं है, ये हमारा पॉजिटिव वाई एक्सिस था, इसको सही कर लेते हैं because ये ध्यान नहीं दिया हमने, पॉजिटिव वाई एक्सिस था यहाँ पर। सो ये लाइन पॉजिटिव वाई एक्सिस है, सो यहाँ पर plus zero point one J cap होना चाहिए, plus zero point one J cap, और ये जो पॉइंट वन था वो नेगेटिव जेड एक्सिस था, सो यहाँ पर के कैप होना चाहिए। Extremely sorry for this error. Plus zero point one J cap and minus zero point one K cap and then this I cap. हाँ, अब जब आप इस पॉइंट पे जाओगे राइट डिस्क के फ्रिक्शन फोर्स के लिए, तो ये जो plus zero point one J cap था वो चेंज होगा और वो minus zero point one J cap होगा, और ये जो चीज़ है वो वैसी ही रहेगी minus zero point one K cap and times six I cap. और ये साइन थोड़ा सा देखिएगा मिस्टेक हुई है, वो आप एडजस्ट करें। क्यों होगा, मैं इसको ऐसे फिगर में दिखाऊं अगर, तो यहाँ से पॉइंट ओ के रिलेटिवली राइट साइड वाले डिस्क का जो बॉटम पॉइंट है उसकी position point one metre along negative Y direction है and then point one metre along negative Z direction भी है, तो उसमें दोनों चीज़ें माइनस में आएंगी, ठीक है। और ये उस पॉइंट का, इसमें सारा गेम ये है कि अगर आपने सही तरीके से कोऑर्डिनेट सिस्टम नहीं चूज़ किया होगा तो आप ऑब्वियसली बी पार्ट में जा करके गलत आंसर में आ जाओगे। सो now अब आपके सामने ये फर्स्ट स्क्रीन थी, ठीक है। मैं थोड़ी देर के लिए स्क्रीन को रख सकता हूँ ताकि अगर आप इसको पॉज करके देखना चाहते हो तो आप देख सकते हो कि क्या सिचुएशन थी। And then after this screen जो आपका सोल्यूशन है वो ये है। इस स्क्रीन के बाद जो सोल्यूशन था वो ये है। पूरा एनालाइज करेंगे आप इसको, ठीक है। इसको एनालाइज करने के बाद अब अपने आंसर्स को लाओ, जो आंसर्स आपके आ रहे हैं वो देख ले क्या है, ठीक है। चेक कर लीजिएगा अपना answer from the JEE papers.